हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर बने quant में। आज इस वीडियो हम देखने वाले हैं class ninth work power and energy का लास्ट पार्ट है लॉ ऑफ कंजर्वेशन। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक तो इससे फाइव मार्क्स का डेरिवेशन आता है, तो वो हम इसी वीडियो में देखने वाले हैं और बहुत ही डिटेल्स में हम इस वीडियो को पढ़ेंगे ताकि हमें हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। ठीक है, तो बिना देरी किए हम स्टार्ट करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। देखिए लॉ ऑफ कंजर्वेशन फर्स्ट देखिए क्या लिखा हुआ है, energy can neither be created nor be destroyed. आखिर इस स्टेटमेंट का मीन्स क्या है? Energy neither can be created nor be destroyed, मतलब जिस चीज़ को हम बना नहीं सकते, डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते, आखिर वो चीज़ आती कहाँ से है? ना उसको हम क्रिएट कर पा रहे हैं, ना डिस्ट्रॉय कर पा रहे हैं। आखिर सर आप कहना क्या चाह रहे हो? ऐसा हो सकता है कि किसी चीज़ को हम ना बना सकते हैं ना डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, तो आखिर इसका मीन्स क्या है? तो देखिए आपको मैं सिंपल भाषा में बताऊँ, लेकिन जस्ट इसका सेकंड पॉइंट देखिए, whenever whenever energy changes from one form to another, one form to another, मतलब इसका मीन्स है लेकिन हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। इसका मतलब इसको हम ना तो क्रिएट कर सकते हैं और ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, लेकिन इसको कन्वर्ट किया सकता है। तो मीन्स ये रहा, हम एनर्जी को क्रिएटेड नहीं कर सकते, कन्वर्ट जरूर कर सकते हैं। हमारा जो एनर्जी है वो एक रूप से दूसरे रूप में चेंज हो सकता है। तो एनर्जी कभी डिस्ट्रॉय नहीं हो सकती, कभी क्रिएट नहीं हो सकती, हम उसको एक से दूसरे रूप में चेंजेस कर सकते हैं। और ये बात आप खुद बोलोगे, अभी मैं एग्जांपल देता हूँ तो आप खुद बोलोगे कि हाँ सर ऐसा ही होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए हमारे पास एक एग्जांपल है, ये है हमारा इलेक्ट्रिक बल्ब। ठीक है, ये इलेक्ट्रिक बल्ब है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप स्विच को ऑन करते हो, आप जब स्विच ऑन करते हो तो स्विच ऑन करते ही इसमें कौन सी एनर्जी आती है? इलेक्ट्रिक एनर्जी। कौन सी आती है? इलेक्ट्रिक एनर्जी। और वो इलेक्ट्रिक एनर्जी किसमें चेंज हो जाती है आपकी? लाइट एनर्जी में। किसमें चेंज हो जाती है? लाइट एनर्जी में। ठीक है, तो एनर्जी कौन सी थी? इलेक्ट्रिक एनर्जी थी। आपने किसमें कन्वर्ट कर दिया उसको? लाइट एनर्जी में। दैट मीन्स आपने उस एनर्जी को क्रिएट नहीं किया, वो एनर्जी पहले से ही थी। कौन सी थी? इलेक्ट्रिक एनर्जी। आपने उसको कन्वर्ट किया लाइट एनर्जी में। दैट मीन्स सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल सेकंड देखिए, आप डेली यूज़ में ये देखते हैं, ये देखिए फ़ैन है, आप इसमें भी जब स्विच ऑन करते हो तो इसमें कौन सी एनर्जी आएगी? इलेक्ट्रिक एनर्जी। कौन सी वाली आने वाली है? इलेक्ट्रिक एनर्जी। और इलेक्ट्रिक एनर्जी से ये किसमें कन्वर्ट हो जाती है? मैकेनिकल एनर्जी में। I hope clear हुआ होगा। ये आप डेली बेसिस पे सारे एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। तो that means हम ये आज से याद कर पाएँगे कि आखिर एनर्जी का जो लॉ ऑफ कंजर्वेशन है वो क्या है, ठीक है। तो लॉ ऑफ कंजर्वेशन में बस यही बात है कि एनर्जी को ना तो हम क्रिएट कर सकते हैं और ना इसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। बट एक मतलब एक वन जिसका जो रियल मीन्स मतलब ये है कि इसको एक रूप से दूसरे रूप में चेंज कर सकते हैं, है ना। I hope clear हुआ होगा। मतलब that means it is a convert, energy को कन्वर्ट किया सकता है, ठीक है। आगे देखते हैं, काफ़ी और एग्जाम्पल है हमारे पास। देखिए ये एग्जाम्पल है, देखिए आपने टरबाइन देखे होंगे, ठीक है, डैम वगैरह जो नदी बाँध बनाए जाते हैं डैम, तो उसमें यहाँ पे वाटर को स्टोर किया जाता है, ठीक है, वाटर स्टोर किया जाता है। फिर एक टाइम ऐसा आता है कि इस पे तो देखो जब स्टोर है तो वो कौन सी एनर्जी है? पोटेंशियल एनर्जी। जानते होंगे पहले से ही आपने पढ़ रखा है, पोटेंशियल एनर्जी स्टोर है। जब इसको डैम को यहाँ से जब ओपन किया जाता है यहाँ से, तो यहाँ से ये वाटर जब आएगा बहुत ही स्पीड से, तो यहाँ पर कौन सी एनर्जी हो जाएगी? काइनेटिक एनर्जी। I hope आप अच्छे से जानते हो चीज़ कि कोई चीज़ स्टोर होती है पोटेंशियल एनर्जी होती है। मैं और भी एग्जांपल बता सकता हूँ, जैसे आप गुलेल जो होती है ना, चिड़िया वगैरह मारते हैं ऐसा जिस टाइप का होता है, तो इसमें हम जो रस्सी से यूँ करके खींच रखे होते हैं, है ना, एक जो बो एंड एरो होता है, धनुष और बाण, उसमें भी हम जो खींच के रखते हैं, जो हम खींच के रखते हैं ना, तो वो सारी पोटेंशियल एनर्जी होती है ना। मतलब समथिंग विच इज हैपेंड, कोई चीज़ होने वाली है लेकिन हुई नहीं है ना, हम अपनी उंगली को ही पकड़ के एकदम से जो खींचते हैं ना उस टाइप से, तो ये सारे के सारे एग्जाम्पल पोटेंशियल एनर्जी के हैं। तो कोई चीज़ स्टोर है, है ना, तो वो पोटेंशियल एनर्जी है। जब इसको डैम को खोल दिया जाता है तो वो किसमें कन्वर्ट होगी? काइनेटिक एनर्जी। अब जब ये काइनेटिक एनर्जी जो ये लगे हुए हैं टरबाइंस, देखो ये टरबाइंस लगे हुए हैं, तो इन टरबाइंस पर जब पड़ती है तो ये टरबाइंस घूमने लगते हैं ना, तो जब ये टरबाइंस राउंड अप करते हैं, जब ये टरबाइंस क्या करते हैं, राउंड अप करते हैं, तो राउंड अप करने के बाद में इस ट्रांसफॉर्म ट्रांसफार्मर लगे हुए होते हैं, तो ट्रांसफार्मर से किसमें चेंजेबल हो जाती है? इलेक्ट्रिक एनर्जी में। I hope clear हुआ होगा। क्या हुआ, यहाँ से पानी स्टोर था तो यहाँ पर कौन सी एनर्जी थी? पोटेंशियल एनर्जी थी। पोटेंशियल एनर्जी जैसे ही आपने यहाँ से डैम को ओपन किया तो वो किसमें चेंजेबल हो जाएगी? काइनेटिक एनर्जी में। और काइनेटिक एनर्जी से जो टरबाइंस जो जितने भी लगे हुए हैं वो इसको किसमें चेंज कर सकते हैं? इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। तो एनर्जी कन्वर्ट हुई, ना तो हमने उसको क्रिएट कर पाया ना डिस्ट्रॉय कर पाया। देखो पोटेंशियल एनर्जी क्या हमने उसको डिस्ट्रॉय किया? नहीं, वो डिस्ट्रॉय नहीं हुई, वो काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो चुकी है।
क्या हमने काइनेटिक एनर्जी को डिस्ट्रॉय किया? नहीं, काइनेटिक एनर्जी जो है वो इलेक्ट्रिसिटी में चेंज हो चुकी है। I hope अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट है, इसका डेरिवेशन है। इसका डेरिवेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैं थोड़ा इसको जूम कर देता हूँ आपके लिए। ये डेरिवेशन क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये हमारे एग्जाम में फाइव मार्क्स का आता है। कितने मार्क्स का आता है? फाइव मार्क्स का। तो इसको ध्यान से पढ़ें, है ना, नोट करते चलना, अच्छे समझ में आएगा। देखिएगा, ये मेरे पास एक बॉल है, ये, ठीक है, ये मेरे पास एक बॉल है, ये, ठीक है, ये बॉल है मेरे पास। मैं इस बॉल को इस एक हाइट पर रखा हूँ, एच हाइट पर, ठीक है, एच हाइट पर हमने इस बॉल को रखा है, ठीक है। तो इसमें मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि आखिर एनर्जी जब चेंज नहीं होती तो उसका जो टोटल एनर्जी है, जो टोटल एनर्जी है, मैकेनिकल एनर्जी, I hope जानते हो टोटल मैकेनिकल एनर्जी क्या होती है, potential energy plus kinetic energy, तो वो कभी चेंज नहीं होनी चाहिए। तो स्टार्टिंग में देखिएगा, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आप जानते हो, काइनेटिक एनर्जी होता है हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। बट स्टार्टिंग में जो वी है, ये वी, देखो इनिशियल वेलोसिटी होती है और ये फाइनल वेलोसिटी होती है, है ना। तो तो फाइनल वेलोसिटी यहाँ पे अभी कितनी होगी, जीरो। तो हाफ एम और जीरो का स्क्वायर का मतलब एक तरह से पूरा ये काइनेटिक एनर्जी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी कितना हो गया, जीरो, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी आपका जीरो हो चुका है। और आप जानते हो पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, एम जी एच। ये जानते हो ना यहाँ पे कि जी फॉर क्या है, ग्रेविटेशनल, है ना, ग्रेविटेशनल जो फोर्स होता है उस टाइप से, है ना, सॉरी ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं, मतलब ग्रेविटी, ठीक है, ग्रेविटी जानते हो आप, है ना, gravity acceleration due to gravity, ठीक है। और टोटल मैकेनिकल एनर्जी अब हम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, potential energy plus kinetic energy, जब ऐड कर दो तो क्या आ जाएगा, एम जी एच। तो वही रिजल्ट देखो यहाँ पर रिजल्ट बॉल का है। अब मैं बॉल को एक बार इस जगह रखूंगा, एक बार इस पॉइंट पर रखूंगा, तो सेम आना चाहिए। अगर सेम है तो that means हम जान पाएंगे कि क्या जो एनर्जी थी वो एक वन से दूसरे में चेंजेबल हुई है, ना कि डिस्ट्रॉय हुई, ठीक है। तो हर बार सेम आना चाहिए। अब देखो नेक्स्ट मैं रखता हूँ इस बॉल को इस पोजीशन पर, ठीक है। देखो बी पोजीशन पर रखी हुई है मेरी, ठीक है। अगेन हम करते हैं तो देखो वही प्रोसेस फिर रहेगा। पहले मैं काइनेटिक एनर्जी निकालूंगा, कौन सा, पहले मैं काइनेटिक एनर्जी निकालूंगा, उसके बाद पोटेंशियल एनर्जी निकालूंगा। तो काइनेटिक एनर्जी का वही फॉर्मूला लगाना है, half M V square, half M V square. लेकिन आप देखो वो अपनी इनिशियल पोजीशन से थोड़ा इधर आ गई, बी पॉइंट पर आ गई है। तो बी पॉइंट को मैंने मान लिया कि एक्स डिस्टेंस तक आ चुकी है, ठीक है, एक्स डिस्टेंस तक आ चुकी है। अब बात आती है कि इस वी को कैसे निकाला जाए। तो मेरे पास तीन फॉर्मूले हैं, लॉ ऑफ मोशन के तीन फॉर्मूले जानते हो आप, v is equal to U plus A T. अरे यार ये टी आ गया, टी हमारे पास यहाँ पे है नहीं, तो टी के लिए अब कोई और फॉर्मूला ढूंढते हैं। एक फॉर्मूला उठता है क्या, एस बराबर U T plus half A T square. भाई इसमें भी टी आता है, हम इसको भी नहीं ले पाएँगे। एक फॉर्मूला आता है V square minus U square is equal to two A S, हाँ ये लगा सकते हैं, इसमें टी नहीं है तो यही फॉर्मूला लगा सकते हैं। तो Y V square minus U square is equal to two A S, लेकिन इनिशियल तो यहाँ पे क्या है, जीरो है, तो V square is equal to क्या आ जाएगा, two A S. Initial velocity तो जीरो होती है ना, तो V square is equal to कितना आ जाएगा, टू ए एस। यहाँ पे ए फॉर क्या है, एक्सेलरेशन है ना, लेकिन हमारा यहाँ पे जी है तो हम उसको जी ही लिखेंगे, ठीक है। तो अब देखो हाफ एम और ये जो वी है स्क्वायर है ना, तो वी स्क्वायर ये क्या लिखेंगे, टू ए एस, लेकिन हम लिखना पड़ेगा टू जी एक्स, क्योंकि हमारा जो एस नहीं है वो है हमारा डिस्टेंस एक्स, तो यहाँ पे एक्स लिया। तो देखो टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एम जी एक्स आ जाएगा। हमारा के का वैल्यू कितना आ गया, M G X. I hope इतना कैलकुलेशन आप कर पाते हो। आगे देखिए ये जब इतना एम जी एक्स आ चुका है, आप देखिए नीचे इनिशियल तो एम जी एच होता है, एम जी एच, लेकिन अब भाई हाइट एच नहीं रहा। हाइट देखो, हाइट देखो, इससे पॉइंट से मेजर करते हैं हाइट कितना है, तो इस पॉइंट से अगर इसमें मेजर करूँ तो देखो पूरी हाइट एच थी, उसमें से एक्स तो कम हो गया, तो कितना बचा एच माइनस एक्स, ठीक है, ये रिमेन बचा हुआ है एच माइनस एक्स, तो एच के प्लेस में मैं रख दूँगा एच माइनस एक्स। अब इस एम जी के अंदर मल्टीपल करो, एम जी की एच से करोगे तो M G H minus M G की एक्स से करोगे तो क्या हो जाएगी एम जी एक्स, तो ये आ गया यू का वैल्यू, लेकिन हमें निकालनी है क्या, टोटल energy, ठीक है, टोटल मैकेनिकल energy, तो क्या होती है potential plus potential plus kinetic. तो पोटेंशियल और काइनेटिक देखो, तो देखो ऐड करते हैं दोनों को, पोटेंशियल और काइनेटिक को, तो देखो एम जी एक्स था पहले, पोटेंशियल निकाल चुके थे ये एम जी एक्स, और ये आगे एम जी एच और एम जी एक्स दोनों आ चुके थे। तो देखो एम जी एक्स से M G X cancel out हो जाएगा, ठीक है, तो क्या बचा हमारे पास M G H. That means first time हमने देखा था उसमें भी एम जी एच आया था, सेकेंड टाइम फिर एम जी एच आया, मतलब energy में कोई डिस्ट्रॉय नहीं हो रहा है ना, एम energy जैसी थी वैसी ही है, ओनली कन्वर्ट हो रही है, है ना। ये हमने एग्जाम्पलों से देख लिया था। अगेन मैं लास्ट पॉइंट पर और रखूँगा एक बार इसको, तो अब की बार में मैं इसको यहाँ पर लास्ट पॉइंट पर रख दिए हैं, जैसे इस जगह बॉल रखा हुआ है, ठीक है, इस जगह बॉल रखा हुआ है, हाइट क्या थी इसकी, एच हाइट थी, ठीक है, एच हाइट थी। अब देखिए वही सेम प्रोसेस होगा, total mechanical energy kinetic energy plus, तो देखो काइनेटिक हुआ हाफ एम बी स्क्वायर, वही अब तो देखो, अब तो इसको लगा देंगे ना, अब तो देखो इससे ये जो वी स्क्वायर की वैल्यू रखेंगे ना, तो यहाँ से फिर वी स्क्वायर की वैल्यू रख दो, तो वी स्क्वायर की वैल्यू रख दो तो फिर वही कैंसिल आ जाएगा, तो एम जी एच आ जाएगा। अब देखो यू की वैल्यू कैसे, अब देखो एम जी एच आ चुका है, इसका मतलब यू की वैल्यू जीरो आनी चाहिए, तब तो एम जी एच हो सकता है। तो देखो you is equal to क्या होता है एम जी एच, तो एम जी, लेकिन अब हाइट क्या रही देखना, ये इनिशियल यहाँ पे रखी हुई है, ये अगर इसको ग्राउंड से इसकी हाइट मेजर करो तो क्या कोई हाइट नहीं है भाई, ग्राउंड से कोई हाइट नहीं है इसकी। तो यहाँ पे एच के प्लेस पे क्या रखना ज़ीरो। तो यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी? ज़ीरो। जब यू की वैल्यू ज़ीरो आ चुकी है, क्या आ चुका है? ये देखिए यू की वैल्यू कितनी आ चुकी है? ज़ीरो आ चुकी है। अगर यू की वैल्यू ये हमारा लड्डू आ चुका है तो क्या करना है हमें? दोनों को ऐड कर देना है। तो ऐड करोगे देखो काइनेटिक एनर्जी प्लस इनिशियल, तो एम जी एच प्लस ये लड्डू, तो टोटल कितना हो जाएगा? M G H. I hope clear हुआ होगा हमारा तीनों के तीनों कंडीशंस में। देखिए एक बार, हमारा तीनों के तीनों कंडीशंस में हमारा क्या आ चुका है? एम जी एच आ चुका है, ठीक है, एम जी एच आ चुका है हमारा तीनों के तीनों कंडीशंस में। आई होप क्लियर होगा, ठीक है। आप चाहो तो इसका मैं पीडीएफ अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आई होप वीडियो पूरा पसंद आया होगा। अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही। और देखिएगा आपके लिए मैं, देखिए एक जोक्स है, बस आप पढ़ें। पप्पू आधा किलो जलेबी खाकर बिना पैसे दिए जाने लगा। दुकानदार ने पूछा, ओ भाई पैसे? पप्पू नहीं है। दुकानदार ने उसे कूट दिया। क्या कर दिया? कूट दिया। पप्पू उठकर कपड़े झाड़ते हुए बोला, भैया इसी भाव में एक किलो और तोल दो। क्या करो? इसी भाव में एक किलो और तोल दो। तो इसी के साथ हम अपना वीडियो समाप्त करते हैं। धन्यवाद।